अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा लेक्चर नंबर ट्वेल्व है उसमें हम पढ़ेंगे ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइज़र को कि ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइज़र क्या होता है। इन शॉर्ट हम जी सी डी भी कह सकते हैं। जैसा कि हमने छोटी क्लासेस में पढ़ा ही होगा H C F, highest common factor, जो एच सी एफ और जी सी डी ये एक ही बात है, ठीक है। हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कह लें या ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइज़र। तो हम ये देखते हैं कि ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइज़र क्या होता है। The largest positive integer, यहाँ पे दो बातें गौर करने वाली हैं, लार्जेस्ट भी हो और पॉजिटिव भी हो। The largest positive integer that divides, ठीक है, बोथ ए एंड बी, ये कोई से दो नंबर हो दोनों को डिवाइड करता हो, ठीक है। The largest positive integer that divides both A and B is called greatest common divisor, ठीक है। ऐसा नंबर जो लार्जेस्ट भी हो, पॉजिटिव भी हो, जो दोनों नंबर्स ए और बी को डिवाइड भी कर रहा हो, ठीक है, उसको हम कहते हैं ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर। और इसको हम डिनोट कैसे करते हैं, दो नंबर ए कोमा बी और ब्रैकेट, इसको हम इस तरह से डिनोट करते हैं। मैं आपको इसकी एग्जांपल्स देती हूँ तो आपको मज़ीद क्लियर हो जाएगा इसकी। तो हम एग्जांपल्स करते हैं जी सी डी की। हम कोई से दो नंबर ले लेते हैं। Let's suppose ए हमारे पास नंबर है कोई फोर्टी टू कह लें, एंड बी सेकंड नंबर हम ले लेते हैं फोर्टी एट, ठीक है। अब हम यहाँ पे एक डिवाइज़र लिखते हैं, फोर्टी टू के डिवाइज़र लिखते हैं, डिवाइज़र ऑफ फोर्टी टू, यानी कि फोर्टी टू को कौन कौन सा नंबर जो है डिवाइड करता है, हम फोर्टी टू के क्या करते हैं, डिवाइज़र लिख लेते हैं। वन जो है वो फोर्टी टू पे डिवाइड होता है, फोर्टी टू को डिवाइड करेगा, ठीक है, टू भी करेगा, थ्री भी करेगा, हमारे पास सिक्स भी करता है फोर्टी टू को डिवाइड, सेवन भी करता है, उसके बाद फोर्टीन है वो भी करता है, ट्वेंटी वन भी करता है, और फोर्टी टू भी क्या करता है, डिवाइड करता है फोर्टी टू को, ठीक हो गया। अब दूसरी बात, हम हमारे पास जो है दूसरा नंबर बी जो हमारे पास है फोर्टी एट, हम उसके डिवाइजर लिख लेते हैं, डिवाइजर ऑफ फोर्टी एट, इसके हम डिवाइजर लिख लेते हैं। अगर हम फोर्टी एट के डिवाइजर देखें तो फोर्टी एट को वन भी डिवाइड करता है, टू भी डिवाइड करता है, three, four, six, eight, twelve है हमारे पास, फिर सिक्सटीन है, ट्वेंटी फोर है, और लास्ट पे फोर्टी एट बजाते खुद भी फोर्टी एट को डिवाइड करता है, ठीक है। ये तो हो गए हमारे पास डिवाइज़र फोर्टी टू के और फोर्टी एट के। अब हम देखते हैं कि इन दोनों में से कॉमन क्या चीज़ आ रही है, ठीक है। कॉमन डिवाइजर अब फोर्टी टू और फोर्टी एट का देखते हैं। कॉमन जो डिवाइजर है, common divisor of forty two and forty eight, इनका जो कॉमन डिवाइजर है, जो दोनों में कॉमन आ रहा है, वो कौन सा आ रहा है, वन भी है, टू भी है, हमारे पास थ्री भी है और सिक्स भी डिवाइड है। लेकिन अब आते हैं हम अपनी डेफिनेशन की तरफ, ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर। ये कॉमन डिवाइजर है फोर्टी टू और फोर्टी एट का कॉमन तो है, लेकिन हमने इसमें ग्रेटेस्ट बताना है, तो ग्रेटेस्ट डिवाइजर तो फिर हमारे पास यहाँ पे दोनों का सिक्स है, ठीक है। तो हमने कह दिया देयरफॉर जो हमारे पास ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर हुआ फोर्टी टू और फोर्टी एट का, वो हमारे पास है सिक्स, ठीक है। और इसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, और जी सी डी जो है, G C D of forty two forty eight का जो जी सी डी है वो क्या है हमारे पास सिक्स है, ठीक है स्टूडेंट्स।